जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Akash kumar maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channal All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे हैं सर बीएसएफ ट्रेड्समैन की वैकेंसी कब आएगी, काफ़ी दिनों से बीएसएफ ट्रेड्समैन की वैकेंसी नहीं आई हुई है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बीएसएफ ट्रेड्समैन भर्ती के बारे में बताने वाला हूं। अप्रोक्सीमेटली आप लोगों की 2000 प्लस पोस्ट पर वैकेंसी आने वाली है। यह वैकेंसी कब आएगी, इसमें हाइट क्या मांगा जाता है, चेस्ट क्या मांगा जाता है, क्या कुछ इस बार बदलाव किए गए हैं आप लोगों की वैकेंसी में, सारी जानकारी आप लोगों को बताएंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहना। आप लोगों को जो है वैकेंसी से ऑनलाइन से लेकर आप लोगों को हाइट, वेट, चेस्ट, एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, निगेटिव मार्किंग रहेगा या फिर नहीं रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला, सारी जानकारी आप लोगों को इसी वीडियो में बता देता हूँ। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार से इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। मैं लेकर चलता हूँ आप लोगों को वेबसाइट पर, वहीं सारी जानकारी दे देता हूँ। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं बीएसएफ ट्रेड्समैन के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका हूँ। नीचे स्क्रॉल करके आप लोगों को इसके बारे में सारी जानकारी दे देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसका शॉर्ट में आप लोग इसके बारे में जान लीजिए ओवरव्यू है, ठीक है। तो आप लोगों का ऑर्गेनाइजेशन नेम जो है वो आप लोगों का बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी कि बीएसएफ रखा गया है। इसका फुल फॉर्म भी बीएसएफ सिक्योरिटी फोर्स होता है। बीएसएफ का ऑफिशियल वेबसाइट आप लोगों को यहाँ पर दिया गया। पोस्ट नेम आप लोगों का बीएसएफ ट्रेड्समैन पोस्ट है। पिछले साल की वैकेंसी के अकॉर्डिंग जो आप लोगों को notification दिया गया था उसमें आप लोगों का टोटल जो है 160 पोस्ट आप लोगों का था, जिसको अभी भरा नहीं गया है। इस बार कितने पोस्ट को इंक्रीज किया गया है और कितने पोस्ट जो है आप लोगों के अप्रोक्स आने वाले हैं, तो उसके बारे में भी आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं तो बीएसएफ ट्रेड्समैन मेट में आप लोग मेल में आप लोगों को जो है 1700 जो है इकसठ पोस्ट और वैकेंसी आने वाली है। फीमेल कैंडिडेट के लिए जो है दो पोस्ट पर वैकेंसी है और पिछली वैकेंसी आप लोगों की 160 है। तो टोटल मान के चलिए आप लोगों का जो है अप्रोक्स 2000 प्लस पोस्ट पर वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके बारे में और भी जानकारी दे देता हूं आप लोगों को जो है, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात की जाए तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आप लोगों को इसका ऑफलाइन फॉर्म है, तो ऑफलाइन फॉर्म आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड करना होगा। अदरवाइज मैं जैसे ही वैकेंसी आती है मैं आप लोगों को फॉर्म को भी प्रोवाइड करा दूंगा। साथ साथ कैसे भरना है आप लोगों को जो है, क्या क्या डॉक्यूमेंट अटैच करना है, सारी जानकारी मैं उस वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। एप्लीकेशन फीस की अगर बात की जाए तो जनरल ओबीसी को जो है सौ रुपये फीस पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। जनरल ओबीसी को सौ रुपये फीस पेमेंट करना पड़ेगा। यह पेमेंट आप लोगों को जो है बैंक से जो है डिमांड ड्राफ्ट बनवा लेना होगा, जिसको डीडी भी बोलते हैं, या फिर आप लोग जो है पोस्ट ऑफिस से जो है पोस्टल ऑर्डर सौ रुपये का बनवा लेंगे, ठीक है। और किसके फेवर में बनाना है आप लोगों को notification जैसे ही आएगा उसमें दिया रहेगा किसके फेवर में आप लोगों को बनवाना है, तो मैं उसको भी आप लोगों को भर्ती आने के बाद बता दूंगा, ठीक है। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस आप लोगों की क्या होने वाली है। तो सिलेक्शन प्रोसेस आप लोगों का जो है सबसे पहले आप लोगों को वहाँ पर रनिंग होगा, ठीक है। रनिंग कराने के बाद आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद ट्रेड टेस्ट होगा। ट्रेड टेस्ट के बाद आप लोगों का जो है एग्जाम कराया जाएगा। एग्जाम के बाद आप लोगों का मेडिकल होगा, उसके बाद फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। बात कर लेते हैं आप लोगों को फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में। इसमें मेल कैंडिडेट की अगर मैं बात करूँ तो मेल कैंडिडेट में आप लोगों के जो है यदि आप लोग जनरल, ओबीसी और एससी से बिलोंग करते हैं तो आप लोगों की हाइट एक सौ सड़सठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर रहेगी। यदि आप लोग इन पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं, इन पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं तो आप लोगों का हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। एसटी कैंडिडेट हैं तो आप लोगों का हाइट एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, ठीक है। जनरल, ओबीसी और एसटी की जो है चेस्ट जो मापा जाएगा वो 80 सेंटीमीटर से लेकर पचासी सेंटीमीटर तक आप लोगों का चेस्ट मापा जाएगा। यदि आप लोग इन पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं, ठीक है, इन पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं, हैं तो आप लोगों का चेस्ट अठहत्तर से लेकर तिहत्तर सेंटीमीटर रहना चाहिए और एसटी का जो है छिहत्तर से लेकर इक्यासी सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं फीमेल कैंडिडेट की, ठीक है। तो फीमेल कैंडिडेट की जो है, यदि आप लोग जनरल, ओबीसी और एससी हैं तो आपकी हाइट जो है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होना चाहिए। यदि इन पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं आप लोग जो है तो आपकी हाइट जो है एक सौ पचपन सेंटीमीटर होना चाहिए और एसटी कैंडिडेट हैं तो आप लोगों का हाइट एक सौ पचास सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आगे आप लोगों की रनिंग के बारे में है, रनिंग कितनी होने वाली है। तो रनिंग में आप लोगों का मेल कैंडिडेट का रनिंग जो पाँच किलोमीटर होने वाला है, जिसके लिए आप लोगों को चौबीस मिनट का पूरा पूरा समय दिया जाएगा। फीमेल कैंडिडेट का रनिंग में सोलह सौ मीटर का रनिंग हो, जिसके लिए आप लोगों को साढ़े आठ मिनट का टाइमिंग पूरा पूरा दिया जाएगा, ठीक है। इतने समय में यदि आप लोग जो है, ठीक है, ये जितने भी स्टूडेंट क्वालिफाई होते हैं सभी को सिलेक्ट कर लिया जाएगा। उसके बाद उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है, या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले कर सकते हैं आप लोगों को, उसके बाद रेस करें हैं, ठीक है, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है। फिलहाल जो असम राइफल्स की भर्ती चल रही इस समय है, इसमें आप लोगों को जो है सबसे पहले आप लोगों को जो है रनिंग कराया जा रहा है, रनिंग के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है, उसके बाद ट्रेड टेस्ट हो रहा है, उसके बाद कुछ बच्चों का जो है एग्जाम उसी समय ले लिया जा रहा है, कुछ बच्चों का जो है डेट दे दिया जा रहा है, ठीक है। तो इसी प्रकार से आप लोगों का जो है बीएसएफ के भी भर्ती होने वाली है। तो चाहे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप लोगों का पहले कर लें या फिर रनिंग बाद में कराए हैं, रनिंग कराने के बाद भी आप लोगों को डॉक्यूमेंट चेक कर सकते हैं। उसके बाद ट्रेड टेस्ट होगा, ट्रेड टेस्ट के बाद आप लोगों का एग्जाम कराया जाएगा, एग्जाम के बाद मेडिकल होगा, उसके बाद फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। बात कर लेते हैं आप लोगों के जो है किस प्रकार के रिटन एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप लोगों को रिटन एग्जाम में जो है जनरल नॉलेज से आप लोगों को 25 क्वेश्चन रहेंगे, जो कि 25 नंबर के आप लोगों के रहने वाले हैं, ठीक है। मैथमेटिक्स से आप लोगों को 25 क्वेश्चन रहेंगे, 25 नंबर के रहेंगे आप लोगों को। इसके साथ साथ जो है आप लोगों को न्यूमेरिकल जो रहेगा वो 25 नंबर के 25 क्वेश्चन रहेंगे, है, ठीक है। इसके बाद जनरल हिंदी रहेगी आप लोगों की और इंग्लिश रहेगी, दोनों मिलाकर आप लोगों को जो है 25 क्वेश्चन रहेंगे है 25 नंबर के। अप्रोक्सली आप लोगों को 2 घंटे का समय दिया जाएगा इसके लिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आप लोगों को जो है मेडिकल एग्जामिनेशन की। तो मेडिकल एग्जामिनेशन में आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूँ, है, ठीक है। इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर बात करूँ तो कम से कम आप लोगों का एज की अगर बात करूँ तो कम से कम 18 वर्ष है, मैक्सिमम 23 वर्ष रखा गया है। इसके साथ साथ एस टी एस सी वालों को 5 वर्ष का छूट दिया जाएगा, ओबीसी वालों को जो है 3 वर्ष का छूट दिया जाएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप लोग सारी चीज़ें समझ रहे हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आप लोगों को जो है किस प्रकार की आपके आंखें होने चाहिए, ठीक है। बेटर में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। बेटर ई में आप लोगों का एन सिक्स दिया गया है, क्रॉस ई में आप लोगों का एन नाइन दिया गया, बेटर ई में आप लोगों का जो है डेंटिन विजन जो दिया गया है आप लोगों का जो है वो छः बाई छः का होना चाहिए है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को वहाँ पर जो है मेडिकल में मापा जाएंगी, आपकी आंखें ही मेन यहाँ पर की जाती हैं, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों का जो है वही हाइट आप लोगों को इसके बारे में बताया गया, जो कि मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं। इसके अलावा आप लोगों के मन में कोई डाउट बनता है तो आप लोग कमेंट करके पूछ लेना। ये वैकेंसी आप लोगों की 2022 में आप लोगों की लगभग मान चलिए कि आप लोगों को यह वैकेंसी मार्च मंथ में आने वाली है। तो आप लोगों को ज़रा सा भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही वैकेंसी आती है मैं तुरंत वीडियो के माध्यम से आप लोगों को सारी जानकारी प्रोवाइड करा दूंगा। तो आप लोगों को कहीं पर भी भटकने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि वैकेंसी जैसे ही आए आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए और आप सभी लोग इस वैकेंसी से रूबरू हो सकें, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम लोग ऐसे ही नई जानकारी के साथ नई वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।